लो आ गई लौकी की एक और नई मिठाई। वैसे तो आपने लौकी की बहुत सारी मिठाइयाँ बना के खाई होंगी, लेकिन Lauki ka Churma शायद आज से पहले नहीं खाया होगा। इसे आप एक बार बनाइए और 15 से 20 दिन रख के बिना फ्रिज के आराम से खाइए और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। सो हेलो एवरीवन, मैं हूँ सोनिया और आप देख रहे हैं Gauri Gopal Ki Rasoi. अगर आज की वीडियो आपको थोड़ी सी भी यूज़फुल लगे और पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली फ्रेंड में ज़रूर शेयर कीजिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
चूरमे को बनाने के लिए हमें एक लौकी चाहिएगी, वो तो मालूम है जब Lauki ka Churma है तो लौकी तो चाहिएगी। तो यहाँ पे मैंने ये आधा किलो की लौकी ली है और लौकी एकदम कच्ची होनी चाहिए। और लौकी को अच्छे से छील लेंगे और छीलने के बाद धो लेंगे और इसके ऊपर का ये पीस निकाल देंगे। अब यहाँ पे हम मैंने लिया है एक घिया कस, यहाँ पे हम लेंगे घिया कस। घिया कस आप महीन मोटा पतला कैसा भी ले सकते हैं, आपको ऐसा नहीं है कि मोटा ही लेना है पतला ही लेना है, जैसा भी मन हो वैसा ले सकते हैं। मैंने तो हमें लौकी को अच्छे से घिसना है, मैंने फिर भी यहाँ मोटा लिया था, तो आप मैं कहूँगी आप मोटा मत लीजिएगा, थोड़ा महीन लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे मेरी लौकी पूरी घिस गई है। अब ये जो मैंने लिया है ये लिया है गेहूं का मोटा आटा, बारीक वाला आटा नहीं है ना, वो नहीं लिया है, ठीक है। ये तीन कप आटा लिया है। अगर बाई चांस आपके पास एकदम बारीक आटा है, जैसे पैकेट वाला जो आटा होता है वो एकदम बारीक होता है, तो उसमें आप ढाई कप आटा और आधा कप सूजी डाल लेना, तो वो मोटा आटा हो जाएगा, ठीक है ना। वैसे तो चक्की वाले पे इजीली आटा मिल जाता है। तो यहाँ पे मैंने तीन कप आटा लिया है, उसमें अपनी सारी लौकी डाल दी है। अब ये दो कप दो चम्मच वहाँ पे इसमें डालूंगी फ्रेश मलाई, ठीक है। खाली देख लीजिए दो चम्मच मलाई है, दो चम्मच डालेंगे इसमें मलाई। अगर आप इसमें मलाई नहीं डालना चाहते तो इसकी जगह आप दो चम्मच घी भी डाल सकते हैं। तो चॉइस आपकी है कि आपको घी डालना है या मलाई डालनी है, दोनों में से कुछ भी डाल सकते हैं। अब इन सब तीनों चीज़ों को अच्छे से हम एक बाइंड कर लेंगे पहले, क्योंकि लौकी होती है मॉइस्चर इसमें पानी छोड़ेगी, तो पहले आटा मलाई और लौकी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर जितनी ज़रूरत लगेगी ना उसके हिसाब से इसके अंदर पानी डालेंगे और एक पूड़ी जैसा आटा लगा के तैयार करेंगे। तो यहाँ पे बस थोड़ा आराम से धीरे धीरे पहले लौकी के संग आटे को अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा और फिर थोड़ा थोड़ा पानी डाल के पूड़ी जैसा सख्त आटा लगा के तैयार कीजिएगा। तो यहाँ पे आटा मेरा ये लग चुका है। अब इसकी छोटी छोटी सी हम मुठिया बनाएंगे, तो ज़्यादा बड़ी साइज़ की मत बनाइएगा, एकदम मीडियम साइज़ की। तो बस हाथ से दबाएंगे, क्योंकि देखिए मैंने बोला था ना लौकी मैंने थोड़ी मोटे वाले से कस ली थी, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन बस थोड़ा सा मुठिया अच्छे से कस के दबानी पड़ेगी। थोड़ा महीन से करेंगे तो और भी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आएगा। तो यहाँ पे मेरी सारी मुठिया बन के रेडी हो चुकी है। वहाँ पे मैंने गैस पे रख दिया था, ऑयल चढ़ा दिया था, कुकिंग ऑयल। अगर आप यहाँ चाहो तो इसको घी में भी तल सकते हो, पर मैं अभी फ़िलहाल इसको कुकिंग ऑयल में ही तल रही हूँ। तो बस इसको डाल दूँगी और इसको थोड़ा जब हल्की सी नीचे से सिक जाएगी ना तब इसको उलट पुलट करेंगे। जैसे ये हल्की सी नीचे से सिक गई थी तो यहाँ पे मैं इसको उलट पुलट करके सेक लूँगी। इसको एकदम ऊपर से क्रिस्पी हो जाएगी, ब्राउन कलर आ जाएगा, तब तक हमको इसको सेकना है। और गैस को मैंने यहाँ पे मीडियम रखा है, ना तेज़ रखा है ना एकदम स्लो रखा है, मीडियम रखा है। तो मीडियम गैस पे इसको एकदम उलट पुलट करते हुए ब्राउन कलर आने तक सेक लेंगे। और ये बिलीव मी यानी फ्रेंड, ये एक Lauki ka Churma इतना टेस्टी लगता है, आप एक बार बनाएंगे ना बार बार बनाएंगे, वो बहुत ज़्यादा टेस्टी बना है। आप खोए मावे की जो मिठाई बनाते हैं वो तो जो दो तीन दिन खाते हैं उसके बाद खट्टी जैसा होने लगती है, उसको फ्रिज में रखना पड़ता है। लेकिन इसको आप एक बार बना के ना पंद्रह से बीस दिन बाहर रख के खा सकते हैं बिना फ्रिज के। तो आप बस ये मुठिया जब ठंडी हो जाएंगी तो इनको काट लेंगे। आप चाहे तो चाकू से चाहे हाथ से काट लीजिएगा, जैसी भी इच्छा हो, आराम से टूट जाती है। आप देखो यहाँ पे मैं दिखाती हूँ कितनी क्रंची बनी है, देखिए ऊपर से बहुत क्रंची बनती है ऊपर से, लेकिन अंदर से एकदम सॉफ्ट होती है ये, ठीक है ना। तो अंदर से सॉफ्ट और ऊपर से बहुत ज़्यादा क्रंची बनती हैं। तो यहाँ पे मैंने सारी मुठिया तोड़ ली थी। तोड़ने के बाद इनको एकदम ठंडा होने दीजिएगा। ठंडी हो जाएंगी तो फ्रिज उसमें मिक्सी के जार में डालेंगे, सॉरी मिक्सी के जार में डालेंगे और इनका पाउडर बना लेंगे। और इनको एक बार चेक कर लीजिएगा इसमें कोई क्रिस्टल नहीं ले जाए। धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा बैटर डाल के अपना सारा इसका पाउडर बना लीजिए। यहाँ पे मैंने देखा, एक बार चेक कर लिया था, इसमें कुछ भी नहीं बाकी था, मोटा मोटा कोई क्रिस्टल बाकी नहीं था। अब उसी कढ़ाई को मैंने साफ़ कर लिया। यहाँ पे आधी कटोरी मैंने घी लिया है, लेकिन पहले मैं यहाँ पे तीन चम्मच घी डालूंगी।
तो घी डालने के बाद यहाँ पे मैंने इसमें थोड़ा सा डालूंगी गोंद। तो ये जो भी चीज़ है ना सब, अगर आप गोंद नहीं खाते हैं, नहीं डालना चाहते तो बिल्कुल ही ऑप्शनल है। आप नहीं खाते हैं तो इसको बिल्कुल भी अवॉइड कर सकते हैं। तो गोंद को डाल के मैं अच्छे से तल लूँगी और उसके बाद इसी जो घी हमारा ना, इसी में जो हमारा चूरमा हमने पीस के रखा था वो इसके अंदर डाल दूँगी। अब ये घी इतना गर्म है, इसके अंदर डाल दूँगी। तो सारे जो चूरमा हमने पीस के रखा था ना उसमें डायरेक्ट हमें अभी ऐसे नहीं, इसको सेकेंगे अभी हम। तो अभी आप इसका कलर देख सकते हैं कितना लाइट कलर है। मैं बिफोर एंड आफ्टर करके देखिएगा, आपको पता चल जाएगा। अब इसको एकदम मीडियम गैस करके पहले पाँच मिनट तक अच्छे से सेक लूँगी। सेकने से क्या होगा, जो इसके अंदर मॉइस्चर था ना वो ख़त्म हो जाएगा, जिससे ये हमारी जो मिठाई है Lauki ka Churma काफ़ी लॉन्ग टाइम तक चलेगा, पंद्रह से बीस दिन आराम से चलेगा। तो जब हम चूर मुठिया बना के सेकते हैं तो वो ऊपर से सेकती है, अंदर से मॉइस्चर रहती है। इसलिए जब हमें चूरमा बनाना है तो इसी तरीके से आप एक बार बना के देखिएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। अभी देख सकते हैं आप इसका कलर कितना चेंज हो चुका है। मुझे सेकते सेकते यहाँ पाँच मिनट हो चुके हैं और सेकते सेकते मेरा कलर आप देख सकते हैं, पहले बिफोर एंड आफ्टर करके देखेंगे आपको डिफरेंट नज़र आ जाएगा। और ये इतना टेस्टी लगता है। अभी पाँच मिनट हो चुके हैं। अब इसमें फिर से दो चम्मच घी और ऐड कर दीजिए। पाँच मिनट सेकने के बाद इसमें फिर से पहले हमने तीन चम्मच डाला था, उसमें हमने गोंद सेक ली, जो घी भी बचा था उसके अंदर डाल दिया। इसमें फिर से पूरा दो चम्मच घी और डाल दिया। ये पूरा घी इसके अंदर ही जाएगा, आधी कटोरी जो घी है इसके अंदर, लेकिन धीरे धीरे करके डालेंगे। अब दो चम्मच घी डाल के फिर से इसको एक दो मिनट सेकिए अच्छे से। ये देखिए आप इसका देख सकते हैं कलर कितना चेंज होता जा रहा है, एकदम ब्राउनिश हो जाएगा और इतना सॉफ्ट। आप ये सोच रहे हैं सेक के वो कड़क कुछ भी नहीं होगा, एकदम सॉफ्ट बनेगा, मुंह में जैसे घुल जाए ऐसा चूरमा बनकर आएगा। कैसी फ्रेंच चूरमा ही एक ऐसी मिठाई है जिसे हम रख के लॉन्ग टाइम तक आराम से खा सकते हैं और ये इतना टेस्टी लगता है, लौकी की वजह से इसका फ्लेवर और भी ज़्यादा अच्छा लगने लगता है। तो आप एक बार बना के इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। यहाँ सेकते सेकते मेरे को पाँच से छः मिनट कम्प्लीटली हो चुके हैं और मैं इसको कम्प्लीटली मीडियम और स्लो गैस करके सेका, गैस तेज़ तो बिल्कुल भी नहीं करनी है, ठीक है। मीडियम और स्लो कर करते करते सेक लेना है। यहाँ पे अब मैं तो दो चम्मच मैंने लिए मगजगिरी के बीज, बोलते हैं खरबूजे के बीज, मगजगिरी के बीज, और उसमें अंदर दो चम्मच डाल दिए। और जो गोंद सेक के रखा था वो आठ दस बादाम को मैंने
पीस लिया था और उसको वो डाल दिया। आधी चम्मच इलायची पाउडर। इसमें से आप कोई ड्राई फ्रूट नहीं खाते वो हटा दीजिएगा, और जो खाते हो वो इसके अंदर डाल सकते हैं, इसके अंदर कुछ भी, ठीक है, काजू वाजू भी आप पीस खाते हो तो वो भी डाल सकते हैं। अब जो घी बचा हुआ था ना वो घी भी हमने इसके अंदर ऐड कर दिया। अभी हम जो इसको फिर से दो तीन मिनट और सेकेंगे, जिससे हमारा जो ड्राई फ्रूट डाला है ना वो भी अच्छे से इसके अंदर सिक जाएगा और जो घी डाला है वो उसके अंदर उसका और भी अच्छा मॉइस्चर आ सकेगा। आप देख सकते हैं घी डालने के धीरे धीरे हम करके घी डालते हैं ना तो मॉइस्चर और भी अच्छा बढ़ता चला जाता है। अब यहाँ पे जितना भी हमारा ड्राई फ्रूट है वो सिक गया है। अब ये रख के रख के मेरे पाँच दो मिनट हो चुके हैं, हल्का सा ठंडा हो चुका है। यहाँ पे मैंने इसको रखने के बनाने के लिए ना ये तगाड़ ली है, खांड बूरा आता है, देसी खांड बूरा, वो लिया है। तो जितना आटा लिया था ना उतनी ही खांड बूरा लिया है। इन सब चीज़ों को अगर आपके पास खांड बूरा नहीं है तो आप तीन कप जितना आटा ले रहे हो उतने बराबर की इसमें चीनी पीस के डाल दीजिएगा। सिंपल बूरा जो होता है वो भी डाल सकते हैं, ठीक है। आपके यहाँ जो चूरमा में डलता हो मतलब मीठा, वो डाल सकती है। इसमें चीनी पीस के डाल दीजिए या बूरा डाल दीजिए। यहाँ पे मैंने देसी खांड बूरे का इस्तेमाल किया है, तीन कप, तीन कप आटा, तीन कप बूरा। मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और थोड़ा सा इसको पिस्ते से गार्निश कर दिया। सो कैसी लगी आज की ये वीडियो बताइएगा ज़रूर। आप भी खाइएगा, अपने मेहमानों को भी खिलाइएगा और फेस्टिवल पे बना के रख के आराम से लॉन्ग टाइम तक आप खा सकते हैं। ये ऐसी मिठाई है। तो I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली फ्रेंड में शेयर कीजिएगा।